मुझे यकीन है कि आप सब बिकुछी ठाक होंगे और हमेशा की तरह मुझसे यही रिक्वेस्ट कर रहे होंगे कि प्लीज वेट लॉस से रिलेटेड कोई वीडियो बना दे वैसे तो मैंने बहुत सी वीडियो बनाई हैं वेट लॉस से रिलेटेड लेकिन आज specifically मतलब एक certain area को मैं लेके आगे बढ़ूँगी and I'm going to try कि मैं आपको regularly जो है वो certain situations को मद्दे नजर रखते वेट लॉस कैसे कम कर सकते हैं उस पर बात करो आज I want to talk about weight loss यानि कि वेट कम करना pregnancy के बाद बहुत सी खवातीन, बहुत सी खवातीन मुझसे regularly यह सवाल करती है कि pregnancy के बाद weight कैसे कम करें क्यूंकि मैं खुद एक ऐसी pregnancy से गुज़र चुक्यूँ और मेरी first pregnancy थी विध हमजा चब मैंने बहुत कम weight चड़ाया, 25 pounds चड़े उसके बाद जब मैंने weight lose करने के बारे में सोचा हमजा के पैदा होने के बाद तो मुझे during the breastfeeding phase इतना misguide किया गया और कुछ मुझे भी बात की शायद साइड नहीं समझ आई कि मैंने after pregnancy during breastfeeding कोई 15-20 pounds और चड़ा लिए as a result 25 जो पहले के थे जिन में से 5 या 6 pounds मेरे उतर गए 20 pounds plus उसके अंदर और 15 pounds तो 35 pounds मेरे जो मेरा normal weight था उससे ज्यादा हो गया और को 6-7 साल वो weight उतारने की मुझे समझ ही नहीं आई then I finally lost the weight, I got pregnant with Hasan Hasan वाली pregnancy में during the pregnancy क्योंकि मुझे placenta previa था और कुछ ऐसी medical problems थी जब बच्चा पैदा हुआ तो Hasan साहब निकले 5 pounds से भी कम के तो यानि के 70 pounds में से बच्चा 5 pounds से कम का था और time से पहले पैदा हुआ था 65 pounds मुझे weight कम करना था अब 65 pounds कोई मजाख नहीं है और obviously इंसान हूँ, just like anyone else मेरी ये ख्वाहिश थी के फॉरण ही मेरा weight उतर जाए anyway baby हुआ, c-section था, exercise कर नहीं कर सकती थी तो इस वचा से अब मैं right after the baby हर रोज बेंग मशीन पर चड़ू हर रोज मेरा 1-2 pound भी वजनना कम हो फिर उसके बाद obviously जब life in process आई तो weight उतरना शुरू हो गया obviously कुछ तो excess weight वैसे ही था जो water retention और बाकी चीज़ें थी लेकिन जब वो पहले 6 हफते निकल गए after the baby तो फिर जाके मुझे समझाई कि actually मुझे कोई 40 को pound कम करने है so 70 से 40 प्यावमाब है अब कुछ चीज़े हैं जो बहुत जुरूरी है याद रखना जो मैंने nutritionist से trainer से जैसे personal trainers जो exercise बगारा कराते हैं जिनका experience होता है लोगं के rate loss कराने में और doctor से discuss किया है so nutritionist से भी मैंने बात की gynecologist से भी बात की and also trainer से भी और आज जो information आप इसाँ share करूँगी वो सब की एक collective information और opinions से related है सबसे पहले तो पहले six weeks में एक तो जब हम मतब बेभी पैदा करने के बाद पहले छे हफते तक आप ज़रूर healthy pull की exercise करें और थोड़ा सा अपने system को active करना शुरू करें अगर आपका sezarian नहीं हुआ तो अगर आपका exercise करना शुरू करेंगे या प्रॉपर dieting की तरफ आएंगे तो उससे पिछले 6 हफते आपने क्यों नहीं किया यह understand करना important है childbirth एक बहुत बड़ा change है जिसके through body जाती है about six weeks आपको चाहिए होते है उसको adjust करने को एक तो बच्चा पैदा करना और उसके बाद जो खवातीन breastfeed करती है उनके लिए especially थोड़ा cycle adjustment period होता है ताके वो physically वापिस अपने आपको active करें so six weeks के बाद अगर आपने diet plan या dieting की तरफ जाना है तो जाएं अगर आप breastfeed कर रहे हैं help जरूर करती है अगर आप एक certain kind of diet लें अगर आप मुरगन घजाएं खाएंगे देसी घी खाएंगे प्राठे खाएंगे soft drinks का इस्तमाल करेंगे obviously इंके उपर से लेबल्स उतारती हैं बड़ आपको पता ही है बहुत सी खवातीन बच्चा होने के बाद energy drinks पीती है अपनी energy revive करने के लिए कहती है चलो भई अगर हम cola ले रहे हैं तो diet cola ले ले लेते हैं अच्छे यह सारी चीज़ें ब्रेस्ट मिल्क में excrete होती है और बच्चे के system में भी जाती है कि यह जो sodas है इनको पीना छोड़ दें बहुत ज्यादा चाय और काफी से इस्तनाब करें यह चीज़ें आपके system को damage ज्यादा करती है और फाइदा कम देती है this is your best threat पानी बहुत ज्यादा पानी पिए जितना ज्यादा पानी पिएंगे उतना ज्यादा आपके system में से toxins निकलेंगे और उतना ही ज्यादा आप Hindi living की तरफ जाएंगे also जो लो breastfeed कराते हैं अगर आप नहीं भी breastfeed करा रहें तो child birth के बाद आपको पानी की जरूरत होती है वैसे भी आपके system को पानी की बहुत ज्यादा जरूरत है but after child birth तो पानी एक जरूरत है और जो लो breastfeed करा रहे हैं याद रखें हमेशा कहा जाता है के बच्चे को फीड कराने के बाद at least 2 glass पानी पिया करें उससे पहले का उसके बाद में but have at least 2 glasses of water every time you feed your child so यह एक important factor है bathroom please regularly जाएं बहुत सी खवातीन, बच्चा होता है क्योंकि वो खबराई भी होती है और हर बच्चे के सार पे हवर करी होती है तो bathroom ही जाती है please whenever you need to go to the bathroom किसी को बच्चे के सार पे बोगन बठाएं go to the bathroom and come back regularly bathroom जानी से, urinate करनी से आपके system से toxins नकलते है नींद, नींद पूरी करना बहुत जरूरी है अब मुझे पता है वो बच्चे मैंने भी बाले हैं और पाल रही हूँ नींद पूरी करना बड़ा मुश्किल हो जाता है लेकिन थोड़ा सा support ले ले अपनी family से अपनी मदर से, अपनी mother-in-law से, अपनी नन से, अपनी बहन से किसी husband से, hopefully husband इतने supportive तो होंगे दिन में 8 गंटे की नींद आपके लिए जरूरी है अगर आप नींद नहीं पूरी करेंगे आपकी बड़ी स्ट्रेस में आएगी रिलीस करता है कोटिजोल आपकी सिस्टम में वह weight loss inhibitor है तो अगर आपकी बड़ी में stress ज्यादा होगी तो तब भी आपका weight कम नहीं होगा अगर आपकी नीन नीपूरी होगी तब भी आपका weight कम नहीं होगा और एक बहुत major चीज दो पांड से ज्यादा डेड़ से दो पांड से ज्यादा पर week कम करने की कोशिश मत करें छे हफते गुजर गए जो आपकी water tension सारा कुछ यह वो nonsense निकल गई छे हफते के बाद हर हफते दो पांड से ज्यादा कम करने की कोशिश मत करें अगर naturally हो जाता है वो और बात है लेकिन जबरदस्ती अपने body को starvation mode में डालना देखे body को 9 महीने लगे वजन चड़ने में तो उसको कमसकम 9 महीने तो देना उस वजन को उतारने के लिए भी एक normal, stable, healthy lifestyle बड़ा important है अपनी जिंदगी से stress को जड़ा reduce करें अगर आपने बच्चे को 100% खुदख्याल रखती है तो फिर आपका focus यह होना चाहिए घर में किसी और को जिम्यदारियां दे दे बापकी चीज़ें करने की वरना आप भी सफर करेंगे बच्छा भी सफर करेंगा और अज़ रिजल्ट आपका हजबन वाइफ का जो एक रिलेशन्टिप है भी सफर करेंगा तो थोड़ा सा stress level को reduce करें अच्छा यहां पे process foods जैसे कि मैंने का कोला अगर को अगर को अगर को अगर आपका जी चाह रहा है पर एजांबल पराठा खाने का तो चक्की का आठा जिसमें एक्स्ट्रा फाइबर मिला हुआ है उसको देसी घी में या मख़ी में बना लें हम एक्चली बहुत घलत किसम की चीज़ें यूज़गता है प्रासेस फूड्स में ओयल्स भी आजाते है तो कोशिश करें कि बो वाले ओयल्स इस्तमाल करें जो आपकी सेहत के लिए अचछा है मख़्स को आपकी सेहत के लिए कुछ ना कुछ थोड़ा-थोड़ा करके खाते रहें। रादे देन बड़ी-बड़ी मील्स खाएं। कभी-कभी होता है नहारी खाने को दिल जाता है। जुरूरी नहीं है कि दो नान, मघज, नली, तड़के के साथ खाएं। बेकुस देखें, बॉड़ी ऐसे major changes से गुजरती है, कि जब तक आप workout नहीं करेंगे तो आपकी बॉड़ी वह वापस शेप पे नहीं जाएगी। बहुत सी लडगियां प्रेगनंसी के बाद उसी वेट पे चली जाती है जिस पेट पे पहले थी लेकिन उनकी बॉड़ी की शेप खराब हो जाती है। obviously क्योंकि एक प्रेगनंसी एक पेट निकला वापिस गया। So, point यह नहीं है कि आपने skinny होना है, point यह होना है कि आपने skinny अगर होना है तो वो चले आपनी choice है आपने fit होना है Fit होने में और पतले होने में जमीन अस्मान का फर्ग होता है। और यह दोनों चीज़ें combine करने के लिए efforts करने पड़ते हैं। So, maybe request है for all the lovely people out there who are trying to have babies, के baby होने के बाद fast forward का button दबाने के बजाए, आराम से, इत्मे नहम से, तहम्मूल से चीज़ों को करें, because जो खवातीन बहुत जादे स्पीड से weight lose करते हैं, वो पतली जरूर हो जाती है body out of shape हो जाती है, skin खराब हो जाती है, skin पर wrinkles आ जाते हैं, जुलियां आंकों के नीचे and वो जो बहुत बरे dark circles हो जाते हैं और बाल गिनने शुरू हो जाते हैं So, इन चीज़ों को avoid करें और थोड़ा सा अपनी body को तरीके से आगे लेके चाहिए अब exercise कितनी करनी चाहिए, ideally 6 days a week but 4 days a week भी अखर आप करते हैं, 45 minutes exercise तो वो काफी है बहुत सी fitness videos आपको online मिलती है, मैंने भी बहुत सी videos बनाई है जो आप लोग देख सकते हैं, otherwise as well exercise करें, घर पे ही रहके exercise करें आपका nap कर रहा है, आप चुप करके अपनी video लगा के उसके उपर exercise कर लें, इतना मुश्किल नहीं है जितना हम बनाते हैं, अगर हम थोड़ा सा फोकस के साथ चलें, जो घर में चीज़ें बन रही हैं वो ही खाएं, प्रोटीन का ज्यादा इस्तमाल करें, especially अगर आप रेस nutrients and vitamins rich food खाएं, अपने fat के content को reduce जरूर करें, जो आप oil वगरा यूज करते हैं, लेकिन जब यूज करें, तो सही वाला यूज करें, प्रोसेस फूट से दूर रहें, soft crinks को avoid करें, पानी पिएं, अगर कोई चीज खाने को बहुत ज़्यादा दिल चाहता है, इसको खा लें, ह कुछ दिन पहले ही मेरा बहुत दिल चाहरा था, वो एक चिप्स होते हैं, मसाला फ्लेवर्ट के, मुझे बहुत मज़े के लगते हैं, उस दिन मेरा दिल चाहरा था काने को, मैंने इसको avoid किया, दो दिन avoid किया, अब तीसरे दिन, मेरे सामने कोई खा रहा था याने का, और पकेट मंगवाया, तो अपनी आपको situation में ही डाले ना कि आपको hawk का चड़े, दो तीन चिप्स खाए, satisfied हो गए, बात खतम हो गई, unless आप desperate हो जाएं, फिर आप आगल हो जाते हैं, so, चरासा, इत्मिनान से और होसले से, और याद रखें, नौ महीने लगे वेट चड़ करने के लिए, और कोई प्रेशर नहीं आप पे, अगर हस्बंड कहता है, तो उसे कह पहले पनी हालत दे फिल्में के, अपना ख्याल रखें, अपने एद्गित वालों का ख्याल रखें, लेकिन अपने हापको priority पे रखें, क्योंके उस stage पे, right after the baby priority आप और बच्चा है, so, a आपकी जो weight loss journey है, as a new mom, उसमें आप काम्याब हो, I've been through it, lot of other people have been through it, हार इंसान का experience बहुत individual होता है, लेकिन support आपको हम सबसे जरूर मिलेगी, अगर वीडियो पसंद आई, तो उसे like कीजेगा, इसे share कीजेगा, comment कीजेगा, YouTube के channel को, इस channel को, जरूर subscribe भी कीजेगा, और notification bell को कीजेगा, आप मुझे social media पे भी follow कर सकते है, Instagram और Twitter पे, J-U-G-G-U-N-K-A-Z-I-M लिखे, अगर आपने मुझे Facebook पे follow करना है, तो जुगन कासम official पे follow कर सकते है, मैं पानी पीती हूँ, आपसे तुमला काते होगी, फदा पेस कर सकते है, आप मुझेगा, आपसे प्रपमे।